मूवी के स्टार्ट होते ही एक बच्ची दिखाई जाती है जिसका नाम एना है। एना की बड़ी बहन उसके बालों में एक क्रीम लगाती है, लेकिन जब वो बालों को वॉश करती है उसके साथ उसके बाल भी झड़ जाते हैं। उसकी वजह से उसे बहुत दर्द होता है। फिर हमें एक कंपनी दिखाई जाती है जहां पर कुछ वर्कर विग्स बना रहे होते हैं। इस कंपनी का नाम था मेडिसिन और इसका एक स्पेसिफिक लोगो भी था। फिर हमें कुछ सालों बाद का सीन दिखाया जाता है जहां पर हम एना को देखते हैं जो कि काफ़ी बड़ी हो चुकी है। उसके बचपन में जो बाल झड़ चुके थे उसके जख्म के निशान आज भी थे। आज भी उन जख्मों की वजह से उसे पेन होता है। यहाँ पर हम देखते हैं एना के बाल काफ़ी फ्रीजी, काफ़ी करली है, जो काफ़ी क्रीपी लुक भी देते थे, पर वो अपने बालों का ट्रीटमेंट नहीं करवाती थी। एना जो कि एक टीवी चैनल में असिस्टेंट की जॉब करती थी। फिर एक दिन कंपनी का ओनर टीवी चैनल के हेड को निकालकर उसकी जगह एक मॉडल को एज ए हेड हायर करता है, जिसकी वजह से सारा स्टाफ अपसेट हो जाता है। लेकिन वो एम्प्लॉय थे, उसकी वजह से वो कुछ भी नहीं कर सकते थे। इसके अलावा उनके पास कोई ऑप्शन भी नहीं था। वहीं पर हम एक लड़के होस्ट को देखते हैं जिसका नाम होता है जूलियस। यहाँ पर हम जान पाते हैं कि जूलियस और एना रिलेशनशिप में है, लेकिन उसी रात जूलियस एना से ब्रेकअप करता है। एना जो कि पहले से ही काफ़ी वरीड थी कि वो इतने सालों से टीवी चैनल के लिए काम कर रही थी मगर उसकी कोई भी प्रमोशन नहीं हुई। यहाँ पर एना जूलियस से जेलस हो रही थी क्योंकि वो असिस्टेंट से होस्ट बन गया था, जिसकी वजह से एना काफ़ी दुखी थी और रो रही थी। फिर लेट नाइट एना घर जाती है और घर का ओनर उससे रेंट मांगता है, पर एना उसे कोई जवाब नहीं देती। एना की लाइफ पिछले कुछ दिनों से काफ़ी डिस्टर्ब थी। नेक्स्ट डे चैनल की न्यू हेड जिसका नाम होता है जोरा, वो एना को अपने ऑफिस में बुलाती है और वो एना को पूछती है कि तुम इतने सालों से चैनल के लिए काम करती हो तो फिर तुम्हारी प्रमोशन क्यों नहीं हुई, जिस पर एना जवाब देती है कि कभी किसी ने मेरे प्रमोशन के बारे में सोचा ही नहीं, क्योंकि कभी किसी ने मुझे सीरियसली लिया ही नहीं। फिर एना जोरा के साथ चैनल की सक्सेस के लिए एक आइडिया शेयर करती है और वो ये है कि चैनल 24 आवर्स के लिए एक लाइव शो करे, जिसका रिजल्ट ये होगा कि चैनल को काफ़ी सक्सेस मिलेगी। जोरा को एना का ये आइडिया काफ़ी पसंद आता है और इसके लिए वो और इन्फॉर्मेशन एना से लेती है। जाते जाते जोरा एना से कहती है कि तुम अपने बालों का ट्रीटमेंट करवा लो क्योंकि तुम्हारे बाल काफ़ी ख़राब है। इसके लिए वो एना को एक हेयर एक्सपर्ट के सलून का कार्ड देती है। इसके बाद एना जाती है अपने अंकल के घर, जहाँ पर एना के अंकल उसे एक एंशिएंट बुक गिफ्ट देते हैं और उसके अंकल बताते हैं कि इसमें विचेस और उनके हेयर की कहानी है। पर एना जो कि इन बातों पर बिलीव नहीं करती थी, इन बातों को फिजूल समझती है। एना अपने आंटी से कुछ पैसे लेकर उसी सलून जाती है, जहाँ पर हेयर एक्सपर्ट एना को हर स्टाइल के विग दिखाती है। उनमें से एना एक विग सिलेक्ट कर लेती है। एना उसे परमानेंटली अपने सर में लगा लेती है। वो हेयर एक्सपर्ट एना के स्कल में स्टिचेस लगाकर उस विग को फिक्स करती है। एना देखती है कि वो बिल्कुल चेंज हो गई है। वो काफ़ी खुश हो जाती है। फिर एना को एक लिक्विड क्रीम भी दी जाती है जिसे उसने अपने बालों में लगवानी है।
एना को ये भी कहा जाता है कि वन वीक इन स्टिचेस में पेन होगा और एक हफ्ते के बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा। एना को एक ज़रूरी बात भी बताई जाती है जिसे उसने ज़रूर फॉलो करना है, और वो ये है कि कभी भी इन बालों पर पानी नहीं लगने देना। इसके बाद फिर से घर का मालिक एना के पास आता है और वो एना को लास्ट वार्निंग देकर चला जाता है। फिर आधी रात को एना अपने अंकल की दी गई वो एंशिएंट बुक को पढ़ती है। उस बुक के स्टार्टिंग में जो स्टोरी थी वो उसे पढ़ने लगती है कि एक दिन एक लेडी अपने काम से घर जा रही थी। रास्ते में उस लेडी को एक ट्री नज़र आता है जो काफ़ी वियर्ड था। अजब बात यह है कि उस ट्री में बाल उग रहे थे। उस लेडी ने ट्री पर लगे हुए बालों को काट लिया और उसकी एक विग बना ली। स्टोरी में आगे क्या हुआ इसे पढ़ने से पहले एना को नींद आ जाती है और वो सो जाती है। दूसरे दिन एना काम पर जाती है तो सब लोग उसे देख रहे थे और एना की लुक चेंज होने पर उसकी तारीफ भी की जा रही थी। मीटिंग में जोरा एना की पूरी आइडिया को चुरा कर अपना नाम लेकर सबको बताती है। मीटिंग के बाद एना जोरा से चैनल के होस्ट बनने की डिमांड करती है, जिस पर जोरा कहती है कि ठीक है, सोचकर बता दूंगी। फिर हम देखते हैं कि आधी रात मकान मालिक नशे की हालत में एना के रूम में आता है। फिर एना उसे चाकू से स्टैब कर देती है। तब मकान मालिक के शोल्डर से खून आने लगता है। तब वहाँ पर अजीब चीज़ होती है। एना के बाल उस मकान मालिक के बॉडी में घुसकर उसका सारा खून पी लेते हैं, जिसकी वजह से मकान मालिक की मौत हो जाती है। ये देखकर एना काफ़ी डर जाती है, इसलिए वो मकान मालिक की डेड बॉडी को डस्टबिन में थ्रो कर देती है। नेक्स्ट डे पुलिस को भी ये बात पता नहीं चल पाती कि आखिर इस मकान मालिक की डेथ हुई कैसे। देन हम देखते हैं एना को, जो अपने ऑफिस में थी और अचानक से पजेस हो जाती है और ऐसा फील हो रहा था जैसे एना को उसके बालों ने कंट्रोल कर लिया हो। एना वो लिक्विड क्रीम रोज़ अपने बालों में लगाया करती थी। एक बार एना के हाथ पर चोट लग जाती है और एना के बाल उसकी चोट से निकलने वाला खून पी लेते हैं। उसके बाद एना के बॉडी के जिस भी हिस्से से खून आता था उसके बाल वो खून पी लेते। हैरत की बात यह है कि जब बाल खून पी लेते थे तब उनमें शाइनिंग आ जाती थी। यहाँ पर बहुत से सवाल हमारे जहन में उठते हैं कि आखिर ये सब क्यों हो रहा है। अब हम रात में पार्टी में देखते हैं कि जोरा जूलियस से ब्रेकअप कर लेती है, इसलिए जूलियस एना के पास वापस आ जाता है। जब वो दोनों साथ होते हैं तो एना को गुस्सा आता है और वो अचानक पजेस हो जाती है और पजेस एना जूलियस को मार डालती है। तब एना के बाल जूलियस का सारा खून पी लेते हैं। जब एना अपने नॉर्मल हालत में आती है तो डरकर वहाँ से भाग जाती है। फिर एना अपने आंटी को कॉल करती है। वो अपने आंटी को कहती है कि जो अंकल ने मुझे एंशिएंट बुक दी थी उसे रीड कीजिए और मुझे सुनाइए। तब एना की आंटी उसे स्टोरी सुनाने लगती है कि एक लेडी थी, वो अपने काम से वापस जाने लगती है, लेकिन उसे रास्ते में एक ट्री नज़र आता है जिस पर बाल उगे हुए थे। वो लेडी उन बालों को तोड़ लेती है और उससे एक विग बनाती है, लेकिन फिर वो विग उस लेडी को अपने कंट्रोल में ले लेता है। और हैरत की बात यह है कि वो बाल लोगों को मारने लगते हैं, उनका खून पीने लगते हैं। तब वो लेडी ये जान पाती है कि वो ट्री कर्स्ड था, उस पर जो बाल लगे थे वो विचेस यानी चुड़ैलों के थे।
और एक दिन उन बालों ने उसी लेडी को फांसी लगाकर मार डाला। यहाँ पर हम ये जान पाते हैं कि एना ने जो विग सलून में देखी थी, इवन जो विग लगाई थी, वो सब असल में चुड़ैलों के बाल थे, जो कि उस ब्लैक मॉस नजर आने वाले ट्री से तोड़े गए थे। असल में वो ट्री था ही चुड़ैलों के बालों का। ये पूरी स्टोरी सुनकर एना बहुत ज़्यादा डर जाती है। फिर एना ये सोचती है कि मैं दोबारा से उस सलून में जाकर इस विग को हटवाकर उन चुड़ैलों के बालों से जान छुड़वाऊंगी। फिर एना रात को ही उस सलून में चली जाती है और वहाँ पर वो लेडी भी आई हुई थी जो पहले चैनल की हेड थी। एना हेयर एक्सपर्ट को कहती है कि मेरे विग को रिमूव कर दो, लेकिन जैसे ही हेयर एक्सपर्ट सीजर को बालों के पास लेके जाती है, वो बाल मूवमेंट में आ जाते हैं और उस हेयर एक्सपर्ट को मार देते हैं। फिर वो बाल एक एक करके सलून में सभी के लोगों को मार डालते हैं, जिनमें चैनल की हेड भी थी। फिर वो बाल सब लोगों का खून सक कर लेते हैं। एना बुरी तरह डर जाती है और वो अपने ऑफिस में आ जाती है। एना वहाँ पर एक डेड बॉडी देखती है जिसके खून को सक कर लिया गया था, जिस पर एना सोचती है कि ये सब किसने किया, मैं तो वहाँ नहीं थी। वहाँ पर एना को जोरा मिलती है जिसे भी उन बालों ने पजेस कर लिया था, क्योंकि जोरा ने भी वो विग लगवाई थी। जोरा डर जाती है और वो अपने बाल काटने की कोशिश करती है, लेकिन तभी वो बाल उसे फांसी लगाकर मार डालते हैं। यानी एना अकेली नहीं थी जिसने अपने सर पर चुड़ैलों के बाल लगवाए थे, बल्कि सिटी में बहुत सारी ऐसी फीमेल थी जो उन चुड़ैलों के बालों की विक्टिम बनी फिर रही थी। एना अपने ऑफिस में जाती है। एना को बताया जाता है कि जोरा और जूलियस कहीं नज़र नहीं आ रहे, इसीलिए शो की होस्ट एना को बनना पड़ेगा। तभी एना शो को होस्ट करने लगती है। तभी वहाँ आ जाती है जोरा। अब जोरा तो मर चुकी थी, फिर वो यहाँ क्या कर रही थी? असल में वो बाल अभी तक जोरा को कंट्रोल कर रही थी। होस्ट करने के बाद एना एक एम्प्लॉय से मिलती है और जोरा उस एम्प्लॉय को मार देती है। और अब मरने की बारी थी एना की। उस वक्त वहाँ पर कोई भी नहीं था सिवाय एना और जोरा के, इसलिए एना जोरा से बचते हुए इधर उधर भाग रही थी। भागते भागते एना एक रूम में जाती है, जहाँ पर एना देखती है कि वहाँ पर बहुत सारे विचेस है, उनके बाल है और उनकी विग्स पड़ी हुई है। ये देखकर एना वहाँ से भाग जाती है। तभी वहाँ पर एना को उसकी एक फ्रेंड मिल जाती है और वो दोनों वहाँ से भागने लगते हैं, लेकिन रास्ते में एक विच एना के फ्रेंड को मार डालती है। एना खुद को बचाने के लिए एक वॉशरूम में छुप जाती है और एना को मारने के लिए बाहर जोरा और बहुत सारे विचेस वहाँ पर होती है। एना को उसकी मौत सामने ही नजर आ रही थी, इसलिए वो मरने के लिए तैयार थी। तब एना सिगरेट जलाने लगती है। तभी वहाँ पर एना को एक फायर पंप दिखाई देता है, तो एना उसके पास जाकर लाइटर जलाती है, जिसकी वजह से सारा पानी एना, जोरा और वहाँ पर जितनी फीमेल थी सबके सर पर गिर जाता है, यानी उन सब के बाल गीले हो चुके थे। एना अपने सारे बालों को स्टिचेस समेत उखाड़ कर फेंक देती है, क्योंकि विचेस के बाल पानी में काम नहीं कर सकते थे। उसके बाद एना बाहर आ जाती है और देखती है कि सारी औरतें मर चुकी है, लेकिन जोरा अभी भी जिंदा थी और अभी भी उन बालों ने जोरा को कंट्रोल किया हुआ था।
लेकिन एना उसे इग्नोर करके अपने घर आ जाती है। अब एना बिल्कुल ठीक हो गई थी। नेक्स्ट डे एना ये जान पाती है कि जो लिक्विड क्रीम उसके बालों में लगवाने के लिए दी गई थी, असल में वो पिग का खून था, जिससे बालों को खून मिलता था। लेकिन चुड़ैले के बालों का इतने से खून से कुछ नहीं होने वाला था। इसके लिए उन बालों ने इतने सारे लोगों को अपना शिकार बनाया, उनका खून पीने के लिए। तभी एना उस एंशिएंट बुक में एक लोगो दिखती है और वो लोगो होता है मेडिसिन कंपनी का, यानी इस सब के पीछे मेडिसिन कंपनी का हाथ है। कंपनी के लोगों वाली ट्रक को हम पूरे शहर में घूमता हुआ देखते हैं। ये ट्रक असल में सब लड़कियों पर नजर रखने के लिए घूम रहा था और यहाँ पर बड़ा राज रिवील होता है, यानी मेडिसिन कंपनी का ओनर और इस चैनल का ओनर एक ही पर्सन था। इसके बाद हम एना की सिस्टर को देखते हैं जो कि विग लगवाने उसी सैलून में जा रही थी। इसका मतलब ये है कि ये सिलसिला कभी भी ख़त्म नहीं होगा, ये चलता रहेगा और पूरे सिटी में जो जो ये विग लगवाएगा वो इन बालों के और चुड़ैलों के कंट्रोल में आ जाएगा। फिर हमें वो ट्री दिखाया जाता है जिसमें विचेस के बाल उग रहे थे और उन बालों ने तो पूरे फॉरेस्ट को ही अपने कंट्रोल में किया हुआ था। और ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। Thank you for watching.